हेलो there students, कैसे हैं आप सब लोग? मैं मोइन पठान एक बार फिर से आप सब लोगों के सामने, और आज, आज हम लोग करने वाले हैं क्या? आज हम लोग देखने वाले हैं हमारे chapter contemporary centres of power का एक और, एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है asean, यानी कि association of south east asian nations के बारे में हम लोग आज देखने वाले हैं। अभी तक हम लोगों ने क्या देखा था? अभी तक हम लोगों ने देखा कि क्या कुछ ऐसी सेंट्रल पावर्स है, क्या कुछ ऐसी पावर्स है जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को टक्कर दे सकती है, चैलेंज कर सकती है उसके डोमिनेंस को, उसके हेजेमनी को। और फिर हम लोगों ने देखा यूरोपियन यूनियन के बारे में, और यूरोपियन यूनियन कितनी ज़्यादा स्ट्रांग है उसके बारे में हम लोगों ने देख लिया था। आज हम लोग क्या करने वाले हैं? आज हम लोग देखने वाले हैं asean के बारे में। आप सबका स्वागत करता हूं मैं Humanities Adda247 पर, जो कि आप लोग लेकर आता है बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ह्यूमैनिटी से रिलेटेड वीडियोस, बहुत सारे शॉर्ट्स, बहुत सारे नोटिफिकेशन, बहुत सारे अपडेट्स, और आप सबकी हेल्प करता है आपके एग्जाम में मार्क्स को रेज करवाने के लिए और आप, आपके एग्जाम क्लियर करवाने में। तो फटाफट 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 से सेशन को करो शेयर, अपने दोस्तों को बुला लो और बोल दो कि ज़रा मोइन सर आ चुके हैं, जल्दी जल्दी से आइए, ठीक है। आतिका इरम टेंथ, हेलो अनु, अरे Partho hi, hello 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 hello, आ, और कौन है? Partho good evening sir, good evening. Anu कह रही है hello sir, hello hello hello, good evening आपको भी। आतिका इरम अस्सलाम वालेकुम सर, how are you? वालेकुम सलाम, I am good, how are you? ठीक है, फटाफट फटाफट से सेशन को शेयर करो ताकि बहुत सारे लोग आए और अपन क्या करें, धुर्राटे काटे। आइए देखते हैं association of south east asian nations asean के बारे में कुछ कुछ चीजें देखते हैं हम लोग। asean, asean में देखो क्या बोल रही है, south east asian nations है ना, तो कौन से कौन से कंट्रीज आती है उसमें हम लोग देखते हैं। देखो ये देख, <clears throat> क्या बोल रहा है, लाओस आ रहा है, म्यांमार आ रहा है, Vietnam, Cambodia, Malaysia, Thailand, Singapore, Indonesia, Brunei, Philippines, ये सारी की सारी कंट्रीज में आ रही है। अब क्वेश्चन ये है कि सर ये सारी की सारी कंट्रीज का नाम याद रखना है क्या? रखोगे अच्छी बात है, नहीं रखोगे कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों का नाम याद रखना है आप लोगों को, क्योंकि हम लोग जब asean बनेगा उसके फाउंडिंग फिगर्स वगैरह का नाम याद रखेंगे, और ये 10 की 10 कंट्रीज आप लोगों को वैसे याद हो जाएगी क्योंकि बार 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 हम लोग इसका नाम लेने वाले हैं। जैसे आप लोगों को लिथुआनिया, लातविया, एस्टोनिया याद हो गया था, जैसे आप लोगों को बाकी कंट्रीज का नाम याद हो गया था, है ना, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान हुआ था ना याद, उसी तरीके से ये भी आप लोगों को याद होने वाला है, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। Anjali Deshwal, hello sir, hello Anjali, कैसे हो तुम? Atika Iram, how are you sir? I am good sir. Late क्यों? एक्चुअली थोड़ा सा मैं मीटिंग में था, इस वजह से थोड़ा सा लेट हो गया। PNG motivational Arushi, good evening sir, good evening, good evening. I am good Arushi. Nishtha Kataria, good evening sir, how are you? I am good sir. Eleventh की क्लास 9 बजे से होगी ना? हाँ 9 बजे से होगी। And happy independence day to everyone. कल है वैसे इंडिपेंडेंस डे अपना, लेकिन बोल देता हूँ। हेलो मेरे सर जी, हाय मोहिनी, कैसे हो तुम? ठीक है। रॉकस्टार अमर, चलो, तो ये हमारा इंडिया है, देखो जरा इंडिया दिख रहा है क्या यहाँ पर, ये हमारा इंडिया है ना, ये दुनिया है, ठीक है। और इंडिया के साइड में यहाँ पर म्यांमार स्टार्ट होता है, तो म्यांमार के बाद वाला ये जो एरिया है इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। इसको अपन क्या बोलते हैं, इंडिया आता है साउथ एशिया में, ठीक है, और ये चाइना वगैरह ईस्ट एशिया में, जापान वगैरह ईस्ट एशिया में, ठीक है। और southeast asia के बारे में हम लोग पढ़ने वाले, मतलब इस वाले एरिया को हम लोग कवर करने वाले हैं आज, ठीक है। आइए देखते हैं क्या क्या और कितने कितने लोग इसमें है और क्या क्या हुआ था इसमें। southeast asia क्या स्ट्रांग कंट्रीज है यहाँ पर, क्या ये हमेशा से स्ट्रांग थी या धीरे धीरे स्ट्रांग होती चली गई, इन सारी की सारी चीज़ों के बारे में देखते हैं। आइए देखो क्या बोल रहा है। South East Asia, the region of Asia suffered the economic and political consequences of repeated colonialisms both European and Japanese. अब देखो क्या बोल रहा है ये, ये बोल रहा है कि ये जो southeast asia है, देखो जरा इधर southeast asia को, ये जो southeast asia पूरा की पूरा, इसके ऊपर हमेशा किसी ना किसी कॉलोनियल पावर का रूल रहा, हमेशा किसी ना किसी कॉलोनियल पावर का रूल रहा। कॉलोनियल पावर, पावर का रूल रहने का मतलब क्या, इसके ऊपर हमेशा किसी ना किसी ने रूल किया है ना। कॉलोनियल पावर मतलब क्या, मिडिवल टाइम पीरियड्स में या मॉडर्न टाइम पीरियड्स में वो कंट्रीज जो क्या कर रही थी, दूसरे कंट्रीज के ऊपर रूल कर रही थी, है ना। कॉलोनी क्या होती है पहले तो ये समझो, बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता होगा कि कॉलोनी क्या होती है, तो कॉलोनी को थोड़ा ईजी से देख लेते हैं हम लोग। हमारे पास क्या है, हमारे पास इंग्लैंड है, है ना। इंडिया के एग्जाम्पल से समझाता हूँ तो बहुत इजीली इजीली समझ में आ जाएगा। इंग्लैंड है, इंग्लैंड इंडिया में आया और इंडिया में आया था ट्रेड करने के लिए, लेकिन इंडिया पे रूल करना स्टार्ट किया। वो कंट्री जो रूल करेगी किसी और कंट्री पे, उसको अपन बोलेंगे कॉलोनियल पावर। क्या बोलेंगे? कॉलोनियल पावर, ठीक है। और वो कंट्री जो स्लेव बन रही है या जिसके ऊपर रूल करा जा रहा है, उसको अपन बोलेंगे कॉलोनी। क्या बोलेंगे? कॉलोनी। मतलब ये सारी की सारी जो साउथ ईस्ट asean countries थी, ये सारी की सारी जो साउथ ईस्ट एशियन नेशंस है, ये सारे के सारे क्या है, ये सारे के सारे कभी ना कभी कॉलोनीज रहे होंगे। मतलब इनके ऊपर रूल था किस किस का, या तो इनके ऊपर रूल था, या तो इनके ऊपर रूल था किसका, जल्दी बोलो, यूरोपियंस का। अब यूरोपियंस में कौन कौन आता है कि सर सिर्फ इंग्लैंड वाला ही रूल करते हैं क्या? नहीं, ऐसा नहीं है, है ना। ब्रिटिशर्स रूल करते थे, हाँ ब्रिटिशर्स रूल करते थे, इंडिया पे भी ब्रिटिशर्स ने करा। इसके अलावा कौन था जो, जो रूल करता था? तो ब्रिटिशर्स के अलावा हम सबको पता है कि फ्रेंच, डच और, और बताओ और कौन था, डैनिश, डेनमार्क वाले लोग, ठीक है। ये सारे के सारे क्या थे, यूरोपियंस थे, मेन मेन यूरोपियंस जो क्या करते थे, दूसरे कंट्रीज के ऊपर जाके रूल करते थे, दूसरे कंट्रीज को अपनी कॉलोनी बनाते थे। तो इनके ऊपर हमेशा क्या रहा, या तो यूरोपियंस का रूल रहा या फिर इनके ऊपर हमेशा रूल रहा किसका, जापानीज का।
जापानीज का, ठीक है। तो अगर पेपर में क्वेश्चन आ जाए कि which colonial power ruled over South East Asia, तो southeast asia के ऊपर किसने रूल किया? तो southeast asia पर या तो यूरोपियंस ने रूल किया है या तो जापान ने रूल किया है। समझ में आया या नहीं आया? समझ में आया है तो जल्दी जल्दी से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। अरे लाइक तो कर दो सब क्लास, ठीक है। Happy Independence Day in advance, आप सबको इंडिपेंडेंस डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तुम्हारे कहने से पहले लाइक हो गया, अच्छा ठीक है, thank you sir, मैं चलती हूँ, आपके दर्शन मिल गया। अच्छा sir please repeat again colony. Colony क्या होती है? देखो इधर जरा, ये इंडिया दिख रहा है, इंडिया, इंडिया के ऊपर आके ब्रिटिशर्स ने रूल करा, ब्रिटिशर्स ने रूल करा इंडिया के ऊपर आके, तो इंडिया जो है ये कॉलोनी बन गई ब्रिटिशर्स की, ब्रिटिश कॉलोनी हो गई। अब ये क्या हो गई इंडिया? ब्रिटिश कॉलोनी, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर श्रीलंका है, श्रीलंका, श्रीलंका के ऊपर कौन, मान लो कि डच पीपल आकर, डच किसको कहते हैं अपन? डच कहते हैं नीदरलैंड्स के रहने वाले लोगों को। डच लोग आकर अगर श्रीलंका के ऊपर रूल कर रहे हैं, एग्जांपल दे रहा हूं, डच लोग आकर अगर श्रीलंका के ऊपर रूल कर रहे हैं तो श्रीलंका क्या बन जाएगी? डच कॉलोनी बन जाएगी, डच कॉलोनी। क्लियर है? इसी तरीके से southeast asia पे हमेशा या तो जापानीज ने रूल करा है या फिर रूल करा है किसने? यूरोपियंस ने। इसी वजह से यहाँ की जो कंडीशन है वो बहुत ज्यादा खराब होगी। एग्जाम्पल के तौर पे इंडिया जब आजाद हुआ <coughs> 1947 में, इंडिया जब 1947 में आजाद होता है तब क्या होता है, इंडिया की बहुत सारी वेल्थ लेकर जा चुके हैं ना वो लोग, बहुत सारा पैसा इंडिया से निकाल निकाल के लेकर जा चुके हैं, बहुत सारे रिसोर्सेज इंडिया, इंडिया के बहुत सारे निक-, निकाल के लेके जा चुके हैं। इसका मतलब इंडिया के पास क्या है? इंडिया के पास कुछ नहीं बचा, पैसा इल्ला खत्म, हाँ कि ना। इंडिया के पास क्या बचा? बस इंडिया के पास बची बस पुअर पॉपुलेशन, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? No skill development, illiterate people, ठीक है, और इनको संभालना था हमें। क्लियर है क्या? तो अब सीन क्या है कि अगर कोई पूछे कि कॉलोनी क्या होती है, तो कॉलोनी वो कंट्री है जो गुलाम कंट्री है, ठीक है, और कॉलोनियल पावर कौन है? वो पावर्स है जिन्होंने गुलाम बना रखा है किसी को। अब क्लियर है? Kittu Chaudhary, good evening sir, hi Kittu Chaudhary, how are you? समझ में आ गया? चलो अब आगे बढ़ते हैं। तो southeast asia के बारे में देखा हम लोगों ने कि southeast asia पे या तो यूरोपियंस या तो जापानीज ने रूल रख-, रखा है हमेशा। At the end of the war it confronted problems of nation building, the ravages of poverty and economic backwardness and the pressure to align with one great power or another during the Cold War. अब देखो ध्यान से, इसकी कंडीशन सेम उसी तरीके की है जैसे इंडिया की थी। कैसी कंडीशन? ध्यान सुनो क्या बोल रहा है ये। वॉर खत्म हुआ, कौन सी वॉर?
वर्ल्ड वॉर, ठीक है। वर्ल्ड वॉर खत्म होने के बाद चलो इनको आज़ादी वगैरह मिलनी स्टार्ट हो गई। वर्ल्ड वॉर के बाद आज़ादी मिलने के मतलब क्या है, देखो वर्ल्ड वॉर के बाद जापान तो हार गया, एक्सिस पावर्स में था, जापान हार गया, और अलाइड पावर्स, अलाइड पावर्स मतलब इसमें मोस्टली यूरोपियंस थे, अलाइड पावर्स क्या हो गई, ये तो जीत गई, लेकिन जितने भी लोग थे यानी कि यूनाइटेड किंगडम था, फ्रांस था, ठीक है, या जो भी कंट्रीज थी, इन सब की इकोनॉमी कैसे हो गई थी, नीचे। तभी इन लोगों ने आज़ाद करना स्टार्ट कर दिया सबको फटाफट फटाफट से, हाँ कि ना। तो अब ध्यान सुनो हो क्या रहा है, जब वॉर खत्म हुआ या वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ, it confronted problems of nation building. सबसे पहली प्रॉब्लम इसको क्या आई, सबसे पहली प्रॉब्लम इसको वही आई जो इंडिया को आई थी, चैलेंजेस ऑफ नेशन बिल्डिंग पढ़ के आए हम लोग चैप्टर, ठीक है। तो इंडिया को क्या क्या चैलेंजेस फेस करना पड़ा एक नेशन बनाने के लिए, वैसे ही इन लोगों को भी नेशन बिल्डिंग की चैलेंजेस आई। इंडिया में पॉवर्टी बहुत ज्यादा थी, तो इंडिया वालों को क्या करना था, पुअर लोगों को, पुअर लोगों का पॉवर्टी एलिवेशन करना था, लोगों को क्या करना था, पॉवर्टी से बाहर निकालना था। इनके यहाँ पर भी क्या थी, पॉवर्टी की प्रॉब्लम थी। इंडिया का भी इकोनॉमिक बैकवर्डनेस था, हाँ कि ना, इंडिया पैसों में क्या नहीं था, ज्यादा पावरफुल नहीं था। इसी तरीके से इनका यहाँ पर भी क्या था, इकोनॉमिक बैकवर्डनेस था। फिर सर ऐसा क्या हुआ कि ये आज थ्रेट पोज कर रहा है या चैलेंज कर रहा है to the dominance of United States of America, ऐसे कैसे, ठीक है। And the pressure to align with one great power और the another during the cold war. और कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड में भी इनके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर रहा। कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड में हम सबको पता है, एक तरफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, दूसरी तरफ कौन था, यूएसएसआर, आगे ना। यूएसए क्या कर रहा था, यूएसए इधर जाता था southeast asia में, बोलता था कि भैया मेरा पार्ट बन जाओ। यूएसएसआर बोलता था भैया तू ईस्टर्न ब्लॉक में है, एशिया वाले साइड में है, क्या करना है, मेरा पार्ट बनना है, आगे ना। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने क्या बनाया था, एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया था सीटो, याद है क्या, South East Asian Treaty Organisation. जल्दी बताओ सीटो कब बना था, फटाफट फटाफट से लिखकर बताओ कि सीटो कब बना था, ठीक है ठीक है। इहान नाइक, अस्सलाम वालेकुम Moin sir, how are you? वालेकुम सलाम, मैं ठीक हूँ, आप बताओ कैसे हो। हुमेरा, आतिका तुम भी इलेवेंथ में हो बट वीडियो में क्लास इलेवेंथ मेंशन है, आतिका इरम, अच्छा ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, यहाँ तक क्लियर है क्या, ये बताओ, ठीक है। मतलब इंडिपेंडेंस के बाद जैसी हालत इंडिया की थी वैसे ही इन दस कंट्रीज की है, है ना, साउथ ईस्ट asean countries की। आगे देखो क्या बोल रहा है, this was a recipe for conflict which the countries of South East Asia could ill afford. और ये क्या बोल रहा है कि इसी वजह से इन सब कंट्रीज के बीच में, ये जो सारी की सारी कंट्रीज थी southeast asia की, इन सब में क्या चली, एक रेस चली, क्या कि भैया तो यूएसए का साथ देगा या यूएसएसआर का साथ देगा, किन कंट्रीज में, इन दस की दस कंट्रीज में, ठीक है। और क्या इन दस कंट्रीज के आपस में भी नहीं बनती थी, क्यों? क्योंकि इन दस कंट्रीज के आपस में लैंड कन्फ्लिक्ट्स थे, जमीन को लेकर क्या थी, लड़ाई वगैरह थी, ठीक है। तो अब क्वेश्चन ये पड़ता है कि सर जब इतनी प्रॉब्लम्स है यहाँ पर, ठीक है, तो ये southeast asia चल पाएगा? ये तो लड़ाई लड़ाई में ही खत्म हो जाएंगे ये लोग तो, हाँ कि ना।
ठीक है, कोई कुछ पूछ रहा था अभी, डिलीट कर दिया शायद मैसेज, किसने कुछ पूछा था? 1954 बिल्कुल सही है, सीटो जो है 1954 में बना था। इसी के साथ मुझे बताओ सेंटो कब बना था? आरुषि का तो आ भी गया आंसर, आरुषि कह रही है कि सर सेंटो जो है 1955 में बना था, बिल्कुल सही है। ठीक है, तो ये क्या बोल रहा है कि क्योंकि 10 की 10 कंट्रीज आजाद हो गई तो आपस में इनकी लड़ाइयाँ भी है, तो this was a recipe for conflict. और यूएसए और यूएसएसआर की वजह से भी क्या होता था, कुछ कंट्रीज कहते थे कि हम लोग यूएसए का साथ देंगे, कुछ कंट्रीज कहते थे कि हम यूएसएसआर का साथ देंगे, और इस वजह से भी लड़ाई होती थी। अच्छा एक और चीज मुझे बताओ कि जब सीटो बना था 1954 में, तो southeast asia की, southeast asia की सबसे पहली कंट्री कौन सी थी इस, इस जगह की? इनमें से वो सबसे पहली कंट्री कौन थी जिसने सीटो को ज्वाइन किया था? फटाफट फटाफट से बताओ, बोलो। ठीक है, देखो आगे क्या बोल रहा है, Efforts at Asian and Third World unity such as the Bandung Conference and the Non-Aligned Movement were ineffective in establishing the conventions for informal cooperation and interaction. अब सीन क्या होता है कि हमारे पास फर्स्ट वर्ल्ड था, फर्स्ट वर्ल्ड जिसमें यूएसए डोमिनेट कर रहा था और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका कह रहा था इन south east asian countries को कि भैया मेरा पार्ट बन जाओ। दूसरी तरफ हमारे पास सेकेंड वर्ल्ड था, सेकेंड वर्ल्ड को डोमिनेट कर रहा था कौन? यूएसएसआर। और यूएसएसआर वाले बोल रहे थे कि भैया क्या southeast asia को बोल रहा था कि भैया मुझे ज्वाइन करो। इतने में थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज बनती है, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज। और ये थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में कौन आता है? इतने में थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में इंडिया वगैरह कंट्रीज है कि ना। ये लोग क्या कह रहे हैं, ये लोग कह रहे हैं इन 10 कंट्रीज को कि भैया देखो ऐसा है, हमारा पार्ट बन जाओ, क्योंकि हम लोग किसी भी अलायंस का पार्ट नहीं है, हमारा पार्ट बनो। क्लियर है क्या? क्या बोल रहे हैं कि हमारा पार्ट बनो, हम लोग किसी भी अलायंस का पार्ट नहीं है। लेकिन सीन क्या हो रहा था, southeast asia में, southeast asia में हम लोगों को देखने को क्या मिलता है, हम लोगों को देखने मिलता है कि कोई यूएसए का पार्ट बन रहा है, जैसे इंडो, आ, क्या नाम है उसका, थाईलैंड, है ना। हम लोगों को देखने को मिल रहा है क्या, कोई यूएसएसआर का पार्ट बन रहा है, कोई नैम का पार्ट बन रहा है जैसे इंडोनेशिया। तो कुछ बात सी नहीं बन रही है यहाँ पर southeast asia में, है ना, स्ट्रांग नहीं हो रहे southeast asia वाले। तो अब क्या हो रहा है, efforts at Asian and third world unity such as Bandung conference. जल्दी बताओ बंडुंग कॉन्फ्रेंस कब हुई थी, फटाफट फटाफट से लिखकर। Such as the Bandung Conference and the non-aligned movement were ineffective in establishing the conventions for informal cooperation and interaction. और ये बोल रहा है क्या, चाहे एशियन रीजनल एशियन कॉन्फ्रेंस की बात करो या फिर एशियन सिक्योरिटी की बात करो या फिर नॉन अलाइन मूवमेंट की बात करो, नॉन अलाइन मूवमेंट ने बहुत कोशिश करी इन सबको इकट्ठा लाने के लिए इनफॉर्मल तरीके से, फॉर्मल तरीके से, लेकिन ये लोग सारे के सारे इकट्ठा नहीं आ पाए। अब जब ये सारे के सारे लोग इकट्ठा नहीं आ पाए तो अब क्या हुआ, अब, अब इन लोगों ने बोला कि हम लोगों को अपनी खुद की नई ऑर्गेनाइजेशन बनानी पड़ेगी और यही नई ऑर्गेनाइजेशन क्या कर सकती है, हम सारे के सारे 10 कंट्रीज को इकट्ठा ला सकती है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। किसी कोई कुछ लिख रहा था अभी, पार्थो, ये कौन सा बंदा है हु टेलिंग मी? अच्छा, अरे लड़ाई मत करो, ठीक है सर, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। ईशांत, यहाँ तक समझ में आ गया? कंबोडिया नहीं था वो, वो इंडोनेशिया था, है ना, सबसे पहले जिसने सीटो को ज्वाइन किया था। यहाँ तक समझ में आ गया तो जल्दी से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। डन, चलो आगे बढ़ते। देखो इधर, ये थर्टी फोर्थ asean समिट की एक फोटोग्राफ है, है ना, जिसमें ये दस के दस कंट्रीज जो है ये क्या कर रहे हैं, इस तरीके से हाथ मिला रहे हैं, ठीक है। क्या दिखाने के लिए? यूनिटी शो करने के लिए कि हम दस की दस कंट्रीज इकट्ठा है। Mamta Bharti, hi sir, hi Mamta, how are you, ठीक है। बंडुंग कॉन्फ्रेंस 1955, पीएनजी मोटिवेशनल, यानी कि आरुषि का आंसर 100% राइट, ठीक है। चलो आगे आते हैं। asean was established in 1967। अब यहां से कहानी स्टार्ट होती है asean की, ठीक है। अब ये लोग थक चुके हैं नैम के बारे में सोच सोच के, यूएसए के बारे में सोच सोच के, यूएसएसआर के बारे में सोच सोच के। ये लोग कह रहे हैं कि भैया हम लोगों को ना किसी का पार्ट नहीं बनना, हम अपना नया ग्रुप स्टार्ट कर रहे हैं, southeast asia का ग्रुप, जिसका नाम होगा association of South East Asian Nations, ठीक है। तो asean was established in 1967। asean को कब एस्टेब्लिश करा गया? उन्नीस सौ सड़सठ में, 1967 में asean को एस्टेब्लिश किया गया by five countries of this region. किसने किसने करा? पांच कंट्रीज ने, फाइव कंट्रीज ने मिलकर एस्टेब्लिश करा। ये वाला क्वेश्चन पेपर में आता है और पेपर में क्वेश्चन कुछ इस तरीके से आता है, which of the following was not a country who established asean, ठीक है, मतलब उल्टा आता है क्वेश्चन। चार नाम दे देंगे और बोल देंगे इसमें से कौन asean का फाउंडर मेंबर नहीं था, ठीक है। पांच कंट्रीज ने मिलकर बनाया asean को, कब बनाया? 1967 में। देखो क्या है, कौन सी कौन सी कंट्री है, कंट्रीज है Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore and Thailand, ठीक है। तो इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड, ये पांच कंट्रीज ने मिलकर क्या बनाया है? इन पांच कंट्रीज ने मिलकर बनाया है किसको? किसको? asean को। डन, ठीक है। देखो क्या बोल रहा है, और इसी को बोलते हैं बैंकॉक डिक्लेरेशन। अब पेपर में क्या आता है? पेपर में आता है कि विच ऑर्गेनाइजेशन, ऐसे आता है, which organisation came into being after the Bangkok declaration, ठीक है। तो बैंकॉक कहां पर है हम सबको पता है, तो बैंकॉक है थाईलैंड में। और अगर बैंकॉक थाईलैंड में है, इसका मतलब क्या बनने वाला है इससे? इससे asean बनने वाला है। Which organisation came into being by the Bangkok declaration? ASEAN. Question आता है बैंकॉक डिक्लेरेशन कब का है, है ना? तो बैंकॉक डिक्लेरेशन 1967 का है। asean कब फाउंड हुआ? 1967 में। कौन सी कौन सी कंट्रीज थी? Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, खत्म, डन। सर नैम की भी पांच फाउंडर कंट्रीज थी, हाँ बिल्कुल, नैम की भी पांच फाउंडर कंट्रीज थी। वो कौन सी कौन सी थी? घाना, इंडिया, इजिप्ट, यूगोस्लाविया और और इंडोनेशिया, ठीक है। इसमें कौन है? इसमें देखो इंडोनेशिया कॉमन है दोनों में, इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड, पांच। डन। चलो आगे आते हैं, देखो क्या बोल रहा है आगे। The objectives of ASEAN were primarily to accelerate economic growth and through that social progress and cultural development. अब देखो इन लोगों ने क्या करा, इन लोगों ने बोला कि भैया हम लोग ये वाला ऑर्गेनाइजेशन किस लिए स्टार्ट कर रहे हैं, asean किस लिए स्टार्ट कर रहे हैं, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज asean की होगी क्या, asean की सबसे इंपॉर्टेंट चीज होगी इकोनॉमिक ग्रोथ। इकोनॉमिक ग्रोथ। अगर तुम लोगों को थोड़ा बहुत याद है पिछली क्लास का, तो हम लोगों ने ये किया था कि जो यूरोपियन यूनियन था ये भी बना था इकोनॉमी, इकोनॉमिक इश्यूज को सॉल्व करने के लिए 1991 के बाद, 1992 में बना था, आगे ना। मतलब इन दोनों का सिस्टम सेम है, ये दोनों के दोनों स्टार्ट तो होगी एज एन इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन, लेकिन धीरे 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 ये पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बनती चली जाएगी। क्लियर है? बोलो, ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? चलो, तो ये क्या बोल रहा है, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ asean क्या है? asean का ऑब्जेक्टिव है इकोनॉमिक कोऑपरेशन, इकोनॉमिक कोऑपरेशन, और इकोनॉमिक कोऑपरेशन के साथ साथ क्या, सोशल प्रोग्रेस, है ना। सोसाइटी को क्या करते जाएंगे हम लोग, प्रोग्रेस करते जाएंगे, social progress and cultural development. Cultural development का मतलब क्या, southeast asia का हमारा अपना कल्चर है और हम लोग अपने कल्चर को मेंटेन करके रखेंगे और कल्चर को डेवलप करते रहेंगे। डन है, समझ में आ गया? यहां तक समझ में आया तो जल्दी जल्दी से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। A secondary objective was to promote regional peace and stability based on the rule of law and the principles of United Nations Charter. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये क्या बोल रहा है, दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या है? पहला ऑब्जेक्टिव तो क्या था, पहला ऑब्जेक्टिव था इकोनॉमिक ग्रोथ, और इकोनॉमिक ग्रोथ के थ्रू सोशल प्रोग्रेस, सोशल प्रोग्रेस। और अब अच्छा देखो, अब ये कीवर्ड्स याद रखने हम लोगों को, ऐसे ही माइंड में, माइंड मैप बना लेना आप लोग, क्या कि भैया asean, asean किस लिए बना था, इकोनॉमिक ग्रोथ करने के लिए। इकोनॉमिक ग्रोथ के थ्रू क्या करेगा, इकोनॉमिक ग्रोथ के थ्रू ये सोशल प्रोग्रेस करेगा और सोशल प्रोग्रेस के साथ साथ कल्चरल डेवलपमेंट करेगा, ठीक है। तो जब क्वेश्चन आता है सामने ना, तो इजीली आप लोग लिख सकते हो उसको, ठीक है। तो सोशल प्रोग्रेस और सोशल प्रोग्रेस के साथ साथ क्या, इकोनॉमिक, इकोनॉमिक डेवलपमेंट कहा गया, इकोनॉमिक डेवलपमेंट, इसकी बात हुई सबसे पहले तो, ठीक है। अब क्या बोल रहा है ये आगे, ये बता रहा है क्या सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव क्या है इसका, तो इसका सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव, सेकंड ऑब्जेक्टिव क्या है, इसका सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव है रीजनल पीस का। रीजनल पीस मतलब क्या, मतलब हम लोग टेन कंट्रीज है और हम लोग दस कंट्रीज आपस में कभी लड़ेंगे ही नहीं। आपस में अगर हमारी कोई दुश्मनी है या हम लोगों को किसी चीज को सॉल्व करना है तो हम लोग क्या करेंगे, बैठेंगे, बात करेंगे, चीजों को सॉल्व करेंगे। हम जो दस कंट्रीज है आपस में मिलिट्री का इस्तेमाल नहीं करेंगे। क्लियर?
बोलो, डन है, ठीक है। आगे देखो क्या बोल रहा है, A secondary objective was to promote regional peace and stability based on the rule of law. अब ये बोल रहा है कि किसके अकॉर्डिंग, रूल ऑफ लॉ के अकॉर्डिंग। रूल ऑफ लॉ का मतलब क्या है? रूल ऑफ लॉ का मतलब क्या है कि चलेगी किसकी, लॉ की, आगे ना। और लॉ के सामने everyone is, everyone is equal. Law के सामने सब लोग कैसे हैं, बराबर। तो क्या बोल रहा है, रूल ऑफ लॉ के, रूल ऑफ लॉ के हिसाब से चलेंगे, जो लॉज में चीजें लिखी होगी उसके हिसाब से चलेंगे। कोई कंट्री दूसरे कंट्री को तंग नहीं करेगा। दस की दस कंट्रीज यूनिटी के साथ रहेंगी, इकोनॉमिक कोऑपरेशन करेंगे, उसके साथ सोशल प्रोग्रेस करेंगे, उसके साथ, उसके साथ कल्चरल डेवलपमेंट करेंगे। दूसरा ऑब्जेक्टिव हमारा रीजनल पीस का है, ठीक है, रीजनल पीस का। तो ये क्या बोल रहा है, रीजनल पीस एंड स्टेबिलिटी, ठीक है। तो दूसरा ऑब्जेक्टिव में क्या बोल रहा है ये, रीजनल पीस करेंगे और रीजनल पीस के थ्रू हम लोग क्या लेकर आएंगे, स्टेबिलिटी लेकर आएंगे, क्योंकि हम लोगों के ऊपर हमेशा किसी ना किसी कॉलोनियल पावर का रूल रहा है जिसकी वजह से हम लोग डेवलप नहीं कर पाए, ठीक है। और अगर हम लोगों को स्टेबिलिटी चाहिए, ठीक है, तो क्या करना पड़ेगा, एक साथ आना पड़ेगा, यूनाइट होना पड़ेगा, रीजनल पीस लाना पड़ेगा, ठीक है, शांतता बनाए रखनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि अगर आपस में लड़ेंगे तो क्या होगा, तो इकोनॉमी डाउन होती चली जाएगी, पॉवर्टी एलिवेशन नहीं कर पाएंगे, स्ट्रांग नहीं हो पाएंगे। तो इन सब लोगों ने बोला कि रीजनल पीस लाएंगे, ठीक है। रीजनल पीस का मतलब क्या, पूरे की पूरी जगह में दस की दस कंट्रीज में शांतता, क्योंकि आपस में लड़ाई नहीं है तो शांतता रहेगी, ठीक है, और शांतता की वजह से स्टेबिलिटी आएगी। रूल ऑफ लॉ की बात मानेंगे और यूनाइटेड नेशंस के चार्टर की बात मानेंगे, यूनाइटेड नेशंस चार्टर के प्रिंसिपल्स को मानेंगे। प्रिंसिपल्स मतलब यूनाइटेड नेशंस क्या करता है, यूनाइटेड नेशंस ने बहुत सारे प्रिंसिपल्स बना रखे हैं, बहुत सारे लॉज बना रखे हैं, उनके अकॉर्डिंग चलेंगे। हमारी कोई प्रॉब्लम होगी यूनाइटेड नेशंस के पास लेकर जाएंगे, वो सॉल्व कर देगा, ठीक है। आगे तो क्या बोल रहा है, over the years Brunei, Brunei Darussalam, Vietnam, Lao PDR, Myanmar जिसको पहले बर्मा बोला जाता था, and Cambodia joined ASEAN taking its strength to ten. ये क्या बोल रहा है, पांच तो फाउंडिंग मेंबर्स थे, बाद में पांच कंट्रीज और जाकर इसको जुड़ जाएगी और asean एक टेन मेंबर्ड बॉडी बन जाएगा, एक ऐसी बॉडी बन जाएगी, एक ऐसा इंस्टीट्यूशन बन जाएगा जिसमें दस मेंबर्स हैं। क्लियर? क्लियर है, समझ में आ गया? यहां तक समझ में आ गया तो जल्दी जल्दी से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर आ गया समझ में। जिस जिसने लाइक नहीं किया सेशन को फटाफट फटाफट से लाइक करो जल्दी जल्दी से। और तुम लोग शेयर नहीं करते हो अपने दोस्तों के साथ, है ना, शेयर किया करो ताकि थोड़े से और बच्चे आ जाए, थोड़ा तुम्हें भी मजा आए, ठीक है। चलो, किसी को यहां तक कोई डाउट है, कुछ पूछना है तो पूछो। हाँ, मानसिक केसरवानी का बिल्कुल सही है, ASEAN association of South East Asian Nations, ठीक है, डन है, क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं।
देखिए क्या बता रहा है, asean का सिंबल ऐसा है, ठीक है। ये क्या है, asean का सिंबल क्या है? asean का सिंबल कुछ इस तरीके से, ये जो दिख रहा है ना आप लोगों को, ये ये जो दिख रहा है, ठीक है, ये क्या है? ये पैडी का ना पत्ता है, या पैडी के स्टेम लगा लो तुम। पैडी क्या होती है? पैडी पौधा ही किस चीज का? चावल का, चावल के पौधे को पैडी बोलते हैं अपन, आगे ना, तो वही है ये, ठीक है। और इसका, इसमें क्या थे पहले, ये पांच ही थे, देखो इधर जरा दोबारा दिखाता हूँ आपको, इधर देखो, ये कितनी लाइंस दिख रही है आप लोगों को, कितनी लाइंस दिख रही है? पांच लाइंस दिख रही है, एक दो तीन चार पांच। क्यों पांच लाइंस थी? क्योंकि इसमें पांच ही कंट्रीज थी, फिलीपींस, इंडोनेशिया, थाईलैंड, मलेशिया और सिंगापुर, फाउंडिंग मेंबर्स, ठीक है। लेकिन दस मेंबर्स हो गए तो अब इसमें दस लाइन्स है, देखेंगे अपन asean की ग्रुपिंग। डन है क्या? पैडी मीन्स धान, बिल्कुल सही है। Is European Union and ASEAN are same? ये बोल रहा है कि सर यूरोपियन यूनियन को हमने जैसा देखा वैसा ही asean है, कोई डिफरेंस तो है नहीं इन दोनों में, asean भी वैसा ही है, यूरोपियन यूनियन भी वैसा ही है, ठीक है। नहीं, ऐसा नहीं है, asean और यूरोपियन यूनियन में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। और asean यूरोपियन यूनियन का देखने के बाद एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बनने की कोशिश करेगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? यूरोपियन यूनियन क्या करेगा, इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन तो बनेगा ही, लेकिन साथ साथ जल्दी जल्दी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बनता जाएगा। asean बना पहले है 1967 में, लेकिन ये यूरोपियन यूनियन को देखेगा कि यूरोपियन यूनियन जो है वो धीरे धीरे पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन भी बनता जा रहा है, और इस वजह से asean क्या करेगा, फॉलो करने लग जाएगा यूरोपियन यूनियन को, और ये भी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बनना स्टार्ट करेगा, ठीक है। देखो क्या बोल रहा है, unlike the European Union there is little desire in ASEAN for supranational structures and institutions, ठीक है। तो पहली चीज तो ये बोल रहा है कि asean जो है, asean ये ये क्या नहीं बनना चाहता, ये यूरोपियन यूनियन नहीं बनना चाहता। क्या सर यूरोपियन यूनियन नहीं बनना चाहता, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब asean को खुद का कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बनाना है, asean का खुद का अपना कोई फ्लैग नहीं है, asean का अपना खुद का कोई एंथम नहीं है, asean का खुद का क्या फॉरेन पॉलिसीज वगैरह सेम तो रहेगी, लेकिन एंथम फ्लैग वगैरह इनका खुद का कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह इनका नहीं है और इनको बनाना भी नहीं, ठीक है। नेशनल सॉन्ग या asean का कोई सॉन्ग नहीं है। समझ में आ गया? देखो क्या बोल रहा है ये, unlike the European Union there is little desire in ASEAN for supranational structures. ये बोला कि हमें सुप्रानेशनल स्ट्रक्चर्स नहीं बनाने जैसे asean में थे। And institutions, ASEAN countries have celebrated what has become known as the ASEAN way. ये क्या बोल रहा है, asean countries को लोगों ने पूछा कि भैया फिर तुम्हारा तरीका क्या है? कह रहा हमारा अपना तरीका है। कह रहा तुम्हारे तरीके को कहते क्या है? कह रहा हमारे तरीके को कहते हैं द asean वे।
है ना, हमारा asean का तरीका asean में, क्लियर है, ठीक है। बोल रहा है कि asean में क्या है, a form of interaction that is informal, non confrontationist and cooperative. ये बोल रहा है कि हमारा जो इंटरेक्शन करने का तरीका है वो कैसा है, इनफॉर्मल तरीका है, आगे ना, मतलब, मतलब हम लोग दोस्त की तरह इकट्ठा रहते हैं दस की दस कंट्रीज, प्लस नॉन कन्फ्रंटेशनिस्ट मतलब क्या, हम लोगों को ना किसी और से लड़ाई करनी है और ना हम लोग आपस में लड़ाई करेंगे। तीसरा, हम लोग कोऑपरेटिव है, कोऑपरेशन के साथ काम करते हैं, ठीक है। निष्ठा कटारी पूछ रही कि सर सुप्रा नेशनल स्ट्रक्चर का क्या मतलब है। सुप्रा नेशनल स्ट्रक्चर हम लोग करके आ चुके हैं यूरोपियन यूनियन में, जब हम लोगों ने ये देखा था कि सुप्रा नेशनल का मतलब होता है कि एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन, यूरोपियन यूनियन एक अकेला नेशन की तरह काम करता था ना, यूरोपियन यूनियन बोलता था कि भैया मैं सत्ताईस कंट्रीज का एक अकेला कंट्री हूँ, मेरा खुद का कॉन्स्टिट्यूशन होगा, बना नहीं पाया अलग बात है, ठीक है, मेरा खुद का नेशनल एंथम है, मेरे खुद का फ्लैग है, ठीक है। इनका ऐसा नहीं है, इनको ये बोल रहे हैं कि भैया देखो ऐसा नहीं है, हमारी सारी की सारी कंट्रीज इंडिपेंडेंट है, खुद की फॉरेन पॉलिसी खुद भी बना सकते हैं, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट काम ही हम लोग इकट्ठा करेंगे। समझ में आएगा नहीं आया, ठीक है। Prateek Singh Rajput, good evening sir, good evening, good evening. Kajal, good evening sir, good evening Kajal. Ihan Naik, कहाँ जा रहे हो इहान नाइक तुम, कोई बात नहीं ऑफिशियल काजल, ठीक है। देखो क्या बोल रहा है, तो पेपर में आता है कि asean वे या फिर आ, asean, ये वाला क्वेश्चन आता है, है ना, एक्सप्लेन asean में। तो asean वे को कैसे एक्सप्लेन करोगे, तो asean वे को कुछ इस तरीके से एक्सप्लेन करोगे, it is a form of interaction that is informal, एक इनफॉर्मल फॉर्म ऑफ इंटरेक्शन है, non confrontationist and cooperative. Done. आई क्या बोल रहा है, the respect for national sovereignty is critical to the functional of asean. और ये क्या बोल रहा है कि इनके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, नेशनल सोवरेनिटी। मतलब क्या, ये दस की दस कंट्रीज इनके ऊपर asean का कंट्रोल नहीं है। जैसे यूरोपियन यूनियन कंट्रोल करना चाहता है, यूरोपियन पार्लियामेंट बना दिया उसने, और यूरोपियन पार्लियामेंट बना के क्या कर दिया उसने, वो कह रहा है कि भैया यूरोप की सारी की सारी चीजें यहाँ पे डिस्कस होगी। ये लोग बोल रहे हैं कि भैया हम, हमारा ऐसा नहीं है, हम लोग सबको उनकी उनकी आज़ादी देना चाहते हैं, उनकी उनकी सोवरेनिटी देना चाहती है, जिस कंट्री को जो करना है वो कर सकता है, लेकिन हम लोग as a group, as a group कुछ इंपॉर्टेंट क्या करेंगे, डिसीजंस लेंगे और उसके अकॉर्डिंग काम करेंगे। डन है। Subhanshu Pandey, hi, hello hello Subhanshu, ठीक है, डन है, क्लियर है। चलो अब देखो asean वाले फ्लैग में कितने स्टेम्स थे, तो asean वाले फ्लैग में पहले पांच स्टेम्स थे, अब कितने मेंबर्स का ग्रुप बन गया, दस मेंबर्स का ग्रुप बन गया, तो अब कितने स्टेम्स आ गए, दस स्टेम्स आ गए, ठीक है। देखो इधर ब्लू कलर का फ्लैग, व्हाइट, रेड अंदर, और ये दस पैडी के स्टेम्स। यहां तक समझ में आ गया सबको? यहां तक सबको समझ में आ गया है तो जल्दी जल्दी से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर यहां तक तो क्लियर है, यहां तक तो कोई प्रॉब्लम है नहीं हमें। डन है, चलो आगे आते हैं। With some of the fastest growing economies in the world, ASEAN broadened its objectives beyond the economic and social spheres. अब देखो क्या बोल रहा है, asean बना था किसके लिए? इकोनॉमिक कोऑपरेशन आगे ना, इसने बोला कि इकोनॉमिक ग्रोथ करेंगे, इकोनॉमिक ग्रोथ के साथ साथ क्या सोशल ग्रोथ होती जाएगी, सोशल ग्रोथ के साथ साथ क्या होगा, कल्चरल डेवलपमेंट होता जाएगा, स्टेबिलिटी रहेगी और क्या पीस ला के रखेंगे, बढ़िया तरीके से काम चलेंगे, तुम भी खुश हम भी खुश, सब कुछ अच्छा, आगे ना। अब देखो क्या बोल रहा है ये, इन 2003 अब ये क्या करेगा, ये अपने आप को बड़ा करता जाएगा ऑर्गेनाइजेशन। ये बोलेगा कि मैं सिर्फ अब इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन नहीं हूँ, बल्कि मैं अब पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन भी बनता जा रहा हूँ, या और क्या क्या बता रहा है आइए देखते हैं। इन 2003, 2003 की बात है, ASEAN moved along the path of European Union by agreeing to establish an ASEAN community comprising three pillars. ठीक है, तो ये क्या बोल रहा है, 2003 में इसने क्या करा, 2003 में asean ने, 2003 में ASEAN moved along the path of European Union, ASEAN ने यूरोपियन यूनियन को देखा। अच्छा देखो, अगर यूरोपियन यूनियन को देखें हम लोग तो यूरोपियन यूनियन ने 2002 में कॉन्स्टिट्यूशन बनाने की कोशिश करी थी, करी थी क्या? बना नहीं पाया था, अलग बात है, लेकिन इसने कॉन्स्टिट्यूशन बनाने की कोशिश करी थी, हाँ कि ना। asean ने इनको देखा और asean ने कहा कि भैया जैसे ये यूरोपियन यूनियन है ना, जिस तरीके से पॉलिटिकली भी काम कर रहा है, पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन की तरह भी काम कर रहा है, सेम ये क्या कर रहा है पूरे के पूरे यूरोप के लिए, ये यूरोपियन यूनियन पूरे के पूरे यूरोप के लिए क्या कर रहा है, कोशिश कर रहा है कि सेम सिक्योरिटी पॉलिसीज हो, सेम फॉरेन पॉलिसीज हो, हम लोग भी ऐसा ही चाहते हैं। मतलब अब ये किसको कॉपी करेगा asean? asean कॉपी करेगा यूरोपियन यूनियन को। इसी वजह से हम लोगों ने पहले यूरोपियन यूनियन पढ़ा, ठीक है। देखो एनसीईआरटी की बुक की खूबसूरती है ये क्या कि पहले इसने यूरोपियन यूनियन क्यों पढ़ाया जबकि asean पहले बनाया, इस वजह से क्योंकि ASEAN will follow European Union. Clear है? तो ये क्या बोल रहा है, in 2003 ASEAN moved along the path of the European Union by agreeing to establish an ASEAN community comprising three pillars. और ये लोग, इन लोगों ने क्या बोला कि हम लोग एक asean कम्युनिटी बनाएंगे, एक ऐसी कम्युनिटी जिसके तीन बड़े बड़े पिलर्स होंगे। कौन से तीन पिलर्स होंगे? पहला द asean सिक्योरिटी कम्युनिटी, तो ये बोल रहा है कि asean की सिक्योरिटी कम्युनिटी अलग बनाएंगे। The ASEAN economic community, ASEAN की इकोनॉमिक कम्युनिटी अलग बनाएंगे। The ASEAN socio cultural community, Asia ASEAN की सोशियो कल्चरल कम्युनिटी अलग बनाएंगे। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब अगर asean को कोई फॉरेन पॉलिसी वगैरह बनानी है तो फॉरेन पॉलिसी इन सब की क्या होगी, सेम सिक्योरिटी कम्युनिटी, हाँ ना। अगर asean को इकोनॉमी के ऊपर मनी से रिलेटेड, ट्रेड से रिलेटेड कोई बात करनी है तो क्या करेंगे ये लोग, ये रही इकोनॉमिक कम्युनिटी में बात करेंगे। और अगर इन लोगों को कल्चरली कुछ करना है, सोसाइटी को बढ़ाने कुछ करना है, डेवलपमेंट के, एजुकेशन के इश्यूज को डील करना है, तो ये लोग क्या करेंगे, asean सोशियो कल्चरल कम्युनिटी में बात करेंगे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? ये देखो इधर asean, और asean की तीन कम्युनिटीज बता रखी है, एक इकोनॉमिक कम्युनिटी, ठीक है, एक सिक्योरिटी कम्युनिटी जहां पर पॉलिटिकल बातें होगी, और एक सोशियो कल्चरल कम्युनिटी। मतलब इन लोगों ने तीन कम्युनिटी बताई, asean सिक्योरिटी कम्युनिटी जहां पर पॉलिटिक्स की बातें होगी, इकोनॉमिक कम्युनिटी जहां पर इकोनॉमिक्स की पैसों से रिलेटेड बातें होगी, और सोशियो कल्चरल कम्युनिटी जहां पर कल्चर से रिलेटेड बातें होगी। आया क्या नहीं आया समझ में, जल्दी बताओ। यहाँ तक समझ में आ गया है तो जल्दी जैसे दिखाओ अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। Hello sir, sorry for late. Hi Srishti, कोई बात नहीं, लेट आई हो, ठीक है चलो। किंग कैली सर, एशिया का पावरफुल एसोसिएशन फॉर्म करना चाहिए, व्हाट यू थिंक? हाँ, इस चीज़ की बात ना जवाहरलाल नेहरू ने पहले ही कर दी थी, है ना। और ये लोग भी asean सोशल फोरम वगैरह लेकर आएंगे, और इसके साथ साथ क्या कहते हैं हम लोग, एशियन कलेक्टिव सिक्योरिटी सिस्टम के बारे में बात जो है वो जवाहरलाल नेहरू 1947 से पहले ही कर देते हैं। इंडिया आज़ाद होने से पहले ही मार्च 1947 में एशियन कलेक्टिव सिक्योरिटी सिस्टम की बात करी थी उन्होंने। जो तुम कह रहे हो ना किंग कैली, वही सेम चीज़ पहले उन लोगों ने पहले जवाहरलाल नेहरू डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़ते थोड़ा सा देखिए क्या बता रहा है द asean सिक्योरिटी कम्युनिटी। देखो अब मैं यहाँ पर स्टार्ट कर दूंगा ना तो तीनों कम्युनिटीज को हम लोगों को इकट्ठा पढ़ना चाहिए। अगर अभी स्टार्ट कर दूंगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी, समझ में नहीं आएगा आप लोगों को, मतलब समझ में तो आ जाएगा लेकिन मेरी क्लास है दूसरी 9 बजे वाली। तो अपन क्या करते हैं, अपन इसको रोकते हैं आज यहीं पर। आ, पार्थो के भी अच्छा मार्क्स है, चलो ठीक है, जो भी है। ये बताओ आज वाले में सब कुछ जो मैंने पढ़ाया सब कुछ क्लियर है, एकदम 100% क्लियर है जी। जिसने लाइक नहीं किया फटाफट फटाफट से लाइक करो, और ना अपने दोस्तों को लेकर आया करो कि सर मोइन सर पढ़ा रहे हैं रोज़ 8 बजे, आज चलो थोड़ा सा मैं लेट हो गया, लेकिन मैं रोज़ लेट नहीं होऊंगा, ठीक है। रोज़ मैं टाइम पर ही आता हूँ, 8 बजे तो 8 बजे ही स्टार्ट होती है हमारी क्लास, 1-2 मिनट ऊपर नीचे हो जाता है, लेकिन आज कुछ मीटिंग वगैरह थी इस वजह से थोड़ा सा लेट आया। लेकिन आप लोग क्या करिए, आप लोग ना पढ़ाई करिए अच्छे से, ठीक है। कोई भी डाउट हो तो आप लोग क्या करिए, मुझे पर्सनली मैसेज करिए, या फिर एक काम करिए, अपन ना ग्रुप बना लेते हैं एक, ठीक है, अपन एक ग्रुप बना लेते हैं। और ग्रुप बनाने के लिए आप लोगों को मुझे अपने फ़ोन नंबर्स देने पड़ेंगे। कैसे ग्रुप बनेगा अपना, मुझे अपनी क्लास बता देना, ट्वेल्थ क्लास के ना तुम लोग, तो मुझे क्या करना, आप लोग ना Khan dot Ayub at the rate Adda twenty four seven पे twenty seven, twenty four seven dot com पर आप लोग क्या करिए, मुझे मेल कर दीजिए, ठीक है। तो आप लोग मेल करेंगे ना तो मैं एक Telegram ग्रुप वगैरह बना दूंगा, उसमें सबको ऐड कर दूंगा, ठीक है। तो जब भी क्लास वगैरह होगी तो मैं सेंड कर दूंगा आप लोगों को, और आप लोग अपने हिसाब से अपने दोस्तों वगैरह को भी इसमें क्या कर सकते हो, ऐड कर सकते हो, ठीक है। चलो आशा करता हूँ कि आज वाली क्लास जो है आप लोगों को बहुत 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 मज़ेदार लगी होगी, बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई है तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों को दिखाइए, मुझे दिखाइए, बहुत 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 सारा प्यार।
लगातार कल से, कल तो इंडिपेंडेंस डे है तो शायद कल क्लास ना हो, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि अगर हो पाए, अगर ऑफिस खुलता है तो मैं कल भी क्लास लूँ आप लोगों की, ठीक है। और ऐसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोस लेकर, कोई भी डाउट हो आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर मुझे मेल कर देना तो अपन ग्रुप बना देंगे Telegram का, ठीक है। चलिए मिलते हैं अपन कल। किसी को कुछ पूछना है, कुछ बोलना है तो बोल सकता है अभी भी, ठीक है। तो अपन मिलते हैं कल, तब तक के लिए मोइन पठान आप सबसे कह रहा है जय हिंद और हैप्पी इंडिपेंडेंस डे मेरी तरफ से आप सब लोगों को। अच्छे नागरिक बनिए, अच्छे सिटीजन बनिए, है ना, खुद भी आगे बढ़िए, देश को भी आगे बढ़ाइए। सर आपका अच्छा क्लास था, मज़ा आ गया, thank you so much Partho, ठीक है। पढ़ाई करो यार, लेकिन यार पढ़ाई इंपॉर्टेंट है, पढ़ाई तुम्हें बहुत आगे लेकर जाएगी, है ना, पढ़ाई करो अच्छे से। Thank you sir, okay okay, bye bye. PNG motivational. किसी किसी के तो मेंटेलिटी ह्यूमैनिटीज़ के लेकर बहुत बेकार है, खासकर मेरी भाभी बहुत टॉन्ट मारी मुझे, क्यों आर्ट्स ले रही हो। भाभी को पूछना प्रेसिडेंट के इलेक्शंस कैसे होते हैं, ठीक है, भाभी को पता नहीं होगा, ठीक है। भाभी को पूछना लोकसभा और विधानसभा में डिफरेंस क्या होता है, नहीं पता होगा। भाभी को पूछना एमएलसी क्या होता है, भाभी को पूछना सेक्युलरिज्म क्या होता है, भाभी को पूछना लिबर्टी क्या होती है। इनमें से एक भी क्वेश्चन का आंसर अगर भाभी देती है ना, ठीक है, तो मेरा नाम चेंज कर देना, ठीक है। चलो तो मिलते हैं अपन कल, तब तक के लिए मोइन पठान आप सबसे कहता है जय हिंद।